इंडी गठबंधन के सरकारों और एक कांग्रेस के मुख्यमंत्री पर सीधे आरोप निर्धारित करने या प्रथम दृष्टया उन्हें दोषी मानने के स्पष्ट संकेत दे रहे हैं। कर्नाटक में कांग्रेस के मुख्यमंत्री श्री Siddaramaiah के विषय में MUDA scam, Mysore urban development authority में जिस प्रकार से उनके परिवार ने जमीन का दुरुपयोग करके और सरकारी अथॉरिटी का दुरुपयोग करते हुए भारी संपत्ति बनाई, उस विषय में न्यायालय ने यह निर्णय दिया है, जिसमें मुख्यमंत्री श्री Siddaramaiah को आरोपी नंबर वन बनाया है। Chief minister is the first and prime accused in this. और महत्वपूर्ण बात यह है, यह कोई सेंट्रल एजेंसी ने जांच नहीं की है, किसी ने अपनी तरफ से जाके अर्जी नहीं दी है, यह कर्नाटक के लोकायुक्त कोर्ट में यह निर्णय आया है। यानी जो आरोप कांग्रेस पार्टी लगाती थी, यह केस इसलिए बिल्कुल भिन्न है कि कर्नाटक में आपकी सरकार है और कर्नाटक के लोकायुक्त के द्वारा यह निर्देश आया है कि MUDA Scam में न सिर्फ Siddaramaiah जी और उनका परिवार दोषी है, बल्कि वो आरोपी नंबर वन है। तो अब मैं राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी से पूछना चाहता हूं कि आप भ्रष्टाचार के आरोपी नंबर वन के साथ खड़े हैं या नहीं? और इसमें तो दूर दूर तक केंद्र सरकार की किसी भी एजेंसी की कोई भूमिका नहीं है। ये तो आपके अंदर के जो स्वयं के किए हुए कृत्य हैं, कारगुजारियां हैं, वो खुद ब खुद उभर कर सामने आई हैं। संयोग से कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी भी कर्नाटक से आते हैं। जब से कर्नाटक में इनकी सरकार आई है, भ्रष्टाचार और अव्यवस्था दोनों चरम पर है। और अधिक उल्लेखनीय बात यह है कि Siddaramaiah जी अभी कुछ दिन पहले अपने हाई कमान और हाई कमान के कुछ नेताओं का विशेष रूप से आभार व्यक्त कर चुके हैं कि उनको मुख्यमंत्री बनाने और बचाए रखने में उनकी भूमिका रही है। यानी अब वो हर एक प्रयास कर रहे हैं कि ये व्यवस्थित रूप से जांच न होने पाए अथवा किसी बड़ी जांच एजेंसी को न जाने पाए। इसलिए हमारा बहुत सीधा सवाल है कि ये भारत के इतिहास के उन चंद दुर्लभ केसेस में से एक है जब किसी राज्य के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को फर्स्ट एक्यूज बनाया गया हो। It is one of the rarest case, a few rare cases of Indian history in which the sitting chief minister of a state has been made first accused और accused नंबर वन। तो अब राजनीति में नई सोच लाने के निन्यानबे के उबाल से लबरेज हो रहे राहुल गांधी से मैं पूछना चाहता हूं कि आरोपी नंबर वन के साथ आप खड़े हैं या नहीं।